है। असम राइफल की होती है या बीएसएफ की होती है या सीआईएसएफ की होती है या आपके सीआरपीएफ की मिल जाएगा।
की
चाहे भारत में आपका कुंभ का मेला हो या फिर किसानों का आंदोलन हो, मतलब इसका काम ही है इंटरनल सिक्योरिटी को देखना। इस वजह से इसके ड्यूटी आवर का कोई लिमिटेशन नहीं रहता है।
सी है।
बंदे ये एसएसएफ और एनसीबी तो अलग से है, तो एसएसएफ को आपको भी काम है, कोई स्पेशल टास्क होगा, कोई स्पेशल मूवमेंट होगा, कोई स्पेशल। Ssc Gd Me Sabse Asaan Duty किसकी होती है, आप लोगों को आज मैं बताऊंगा कि सबसे जो इजी ड्यूटी होती है किस फोर्स की होती है। असम राइफल की होती है या बीएसएफ की होती है या सीआईएसएफ की होती है या आपके सीआरपीएफ की होती है या फिर आईटीबीपी की होती है। फुल डिटेल्स वीडियो है, साथ ही साथ बात करेंगे कि कितने आवर की ड्यूटी ssc gd के फोर्स में ली जाती है। देखो मेरे साथियों, आपको भी मालूम है जो ड्यूटी आवर है वो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा तय है कि आप हाईएस्ट आठ घंटे की ड्यूटी ले सकते हैं। कितने घंटे की ड्यूटी ले सकते हैं? आठ घंटे की ड्यूटी ले सकते हैं। लेकिन किसी भी फोर्स के ऊपर ये लागू नहीं होता है। अगर ज़रूरी पड़ेगा तो दस घंटे भी करेंगे, बारह घंटे भी करेंगे, पंद्रह घंटे भी करेंगे और छः भी घंटे करेंगे, ये ज़रूरी नहीं है। तो सबसे जो लास्ट पायदान पर आता है, जो सबसे आठ नंबर पर आता है, वो आता है आपका बीएसएफ। कौन आता है? बीएसएफ। बीएसएफ के बारे में आप सभी जानते हैं कि इसकी ड्यूटी थोड़ा ज़्यादा होती है, छः घंटे दिन में होती है, छः घंटे नाइट में होती है। तो अगर सबसे ज़्यादा हाईएस्ट ड्यूटी होती है तो बीएसएफ की ड्यूटी होती है। टोटल बारह घंटे की ड्यूटी बीएसएफ करती है। बट ये क्या है, सिर्फ टाइम टेकिंग है। जब आप बॉर्डर पर रहते हैं, बॉर्डर की सिक्योरिटी करते हैं, तो वहाँ पर ज़्यादा टेंशन नहीं है, बिल्कुल रिलैक्स वाली ड्यूटी है, आपको घूमते फिरते रहना है तो कोई चिंता का कारण नहीं है। लेकिन बारह घंटे, ये जो बारह घंटे होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा है, छः घंटे दिन के और छः घंटे रात के। उसके बाद जो आपके सात नंबर पर आते हैं वो आते हैं सीआरपीएफ। कौन आते हैं? सीआरपीएफ। सातवें नंबर पर कौन आते हैं? सीआरपीएफ। ऐसे अगर हम सीआरपीएफ की बात करें तो सीआरपीएफ की सैलरी सबसे ज़्यादा होती है, सीआरपीएफ की सैलरी सबसे ज़्यादा होती है। लेकिन इसका बेड, इसका बेड हमेशा बंधा ही रहता है। ये कभी यूपी चले जाएगा तो कभी पंजाब चले जाएगा, तो कभी जम्मू एंड कश्मीर चले जाएगा, कभी बंगाल चला जाएगा, कभी नॉर्थ ईस्ट चला जाएगा। मतलब कोई निश्चित ही नहीं है कि आप अगर सीआरपीएफ में हो तो कोई निश्चित ही नहीं है कि अभी आप यहाँ हो तो कल कहाँ रहोगे, कोई लिमिट नहीं है। जब दिल करेगा, जहाँ दिल करेगा आपको भेज दिया जाएगा। सपोज आप अभी सोए हुए हो, सपोज आप अभी सोए हुए हो, अचानक से आपको भेज दिया जाएगा। ऐसे भी सीआरपीएफ के बारे में बताया गया है कि जहाँ पर आपको गार्ड नहीं मिलेंगे वहाँ आपको सीआरपीएफ का एक टेंट मिल जाएगा। चाहे भारत में आपका कुंभ का मेला हो या फिर किसानों का आंदोलन हो, मतलब इसका काम ही है इंटरनल सिक्योरिटी को देखना। इस वजह से इसके ड्यूटी आवर का कोई लिमिटेशन नहीं रहता है।
बंदे एक जगह से दूसरे जगह ट्रेवल करते रहते हैं, इस वजह से थोड़े हरासमेंट होते हैं, इसलिए सात नंबर पर कौन आएगा, सीआरपीएफ। अगर हम छः नंबर पर बात कर लें तो सीआईएसएफ की। आप लोगों को लगता होगा कि भैया सीआईएसएफ तो एक नंबर पर रखना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं है। सीआईएसएफ में आठ घंटे की ड्यूटी है, उसके बाद सोलह घंटे रिलैक्स है। आठ घंटे की ड्यूटी है, उसके बाद सोलह घंटे रिलैक्स है, लेकिन पूरे के पूरे आठ घंटे आपको एक्टिव ड्यूटी करने पड़ते हैं। ऐसा नहीं है कि सीआईएसएफ में आप रहकर थोड़ा सा रिलैक्स हो पाओगे, बिल्कुल नहीं, क्योंकि आपको भी मालूम है कि आपकी जो ड्यूटी होती है वो या तो एयरपोर्ट पर होगी, या तो किसी स्टेशन पर होगी, या तो किसी फैक्ट्री में होगी। आपको भी मालूम है सीआईएसएफ जो है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स है, तो जहां भी आप रहोगे वहां पर आपको एक्टिव ड्यूटी ही करना पड़ेगा। इसीलिए सीआईएसएफ में जो है हमेशा अलर्ट एंड एक्टिव ड्यूटी होती है और आठ घंटे तक आपको रिलैक्स का कोई मौका नहीं मिलेगा, इसलिए मैंने सीआईएसएफ को छः नंबर पर रखा है। अब अगर हम पाँच नंबर पर बात कर लें तो पाँच नंबर पर आता है एसएसबी। एसएसबी के बारे में आप भी जानते हो कि एसएसबी नेपाल बॉर्डर को देखती है और नेपाल हमारा दोस्त है, नेपाल के साथ हमारी फ्रेंडशिप है, इसलिए इंडिया नेपाल बॉर्डर पर ऐसा कुछ भी नहीं है, इसलिए हमने एसएसबी को पाँच नंबर पर रखा है, क्योंकि इंडिया और नेपाल बॉर्डर पर थोड़ा रिलैक्स वाली ड्यूटी है, थोड़ा सिविल वाली ड्यूटी है, मतलब आप वहाँ फील करोगे कि सिविल के साथ रहोगे हमेशा तो थोड़ा आपको रिलैक्स ड्यूटी मिलेगा, इसलिए हमने इसको पाँच नंबर पर रखा है। देखो ये जो आपकी सीआरपीएफ है ये भी सिविल के साथ रहती है, सीआरपीएफ भी सिविल के साथ रहती है, लेकिन इसकी ड्यूटी थोड़ा हार्ड है। सीआरपीएफ का ड्यूटी एसएसबी के कंपेयर थोड़ा हार्ड है। अब अगर हम बात कर लेंगे चार नंबर की, तो चार नंबर पर आता है एसएसएफ। ऐसे भी आप मान कर चलो ये जो एसएसएफ है ये हमारे काउंटिंग में है नहीं, क्योंकि ssc gd में हम मान कर चलते हैं हमारे पास छः फोर्स ही हैं, ये एसएसएफ और एनसीबी तो अलग से है, तो एसएसएफ को आपको भी कम है, कोई स्पेशल टास्क होगा, कोई स्पेशल मूवमेंट होगा, कोई स्पेशल ऑपरेशंस करने होंगे, उस समय एसएसएफ को याद किया जाता है, इसलिए हमने आपके एसएसएफ को चार नंबर पर रखा है। अब हम बात कर लेंगे तीन नंबर की। जी हाँ, बात कर लेंगे तीन नंबर की। तो तीन नंबर पर जो आपका फोर्स आता है वो आता है एनसीबी, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो। इसे भी हम ssc gd में मानते नहीं हैं, क्योंकि जहाँ भी कुछ ऐसे नारकोटिक्स टाइप के सामान मिलेंगे, मान के चलिए आपका अफीम मिलेगा या आपका चरस मिलेगा या कोई नशीला पदार्थ मिलेगा, तो वहाँ पर एनसीबी को भेजा जाता है। इसलिए अगर हम एनसीबी को रखेंगे तो तीन नंबर पर रखेंगे, इसकी कोई निश्चित ड्यूटी होती भी नहीं है। दो नंबर पर आता है आपका आसाम राइफल। आपके मन में आसाम राइफल को लेकर बहुत सारे सवाल आए होंगे, लेकिन देखो असम राइफल के साथ जो एक प्लस पॉइंट है, असम राइफल के साथ एक प्लस पॉइंट क्या है, ये हमेशा नॉर्थ ईस्ट में रहती है। कहाँ रहती है? नॉर्थ ईस्ट में रहती है और आपको नौ हज़ार रुपये अलाउंस हमेशा मिलते रहेंगे। नॉर्थ ईस्ट में रहती है और आपको अलाउंस हमेशा नौ हज़ार रुपया मिलते रहेंगे। और इसकी जो ड्यूटी होती है दो दो घंटे में होती है, दो दो घंटे के शिफ्ट में होती है। मतलब एक बार दो घंटे करना है, फिर दो घंटे करना है। कभी कभी छः घंटे की भी ड्यूटी होती है, क्योंकि असम राइफल को कैंप गार्ड ड्यूटी ही करना पड़ता है। इसे ना तो कोई बॉर्डर दिया जाता है, ना तो कोई इंडस्ट्रीज दी जाती है, ना तो कोई एयरपोर्ट दिया जाता है और ना ही इसे इंटरनल सिक्योरिटी ड्यूटी में यूज किया जाता है। इसका हमेशा कैंप गार्ड ड्यूटी ही होता है, इसलिए हमने इसे दो नंबर पर रखा है। दो दो घंटे के शिफ्ट में आपको ड्यूटी देना पड़ता है। अब आपके मन में एक नंबर को लेकर कन्फ्यूजन होगा, तो एक नंबर पर है आईटीबीपी। बहुत सारे लोगों को मन में डाउट होंगे कि भैया आपने आईटीबीपी को एक नंबर पर क्यों रखा। देखो मेरे दोस्त, एक बात हमेशा याद रखना, जितने हार्ड एरिया में आप जाओगे जाओगे आपका ड्यूटी उतना ज़्यादा आसान होगा। मैंने क्या बोला, आप जम्मू एंड कश्मीर में चले जाइए, वहाँ पर आपका ड्यूटी बहुत ही ज़्यादा आसान होगा। और आईटीबीपी हमेशा बर्फीले इलाके में रहती है, हाइल्टी में रहती है, इसकी सैलरी भी सबसे ज़्यादा है। तो हाइल्टी में क्या होते हैं, बंकर बने हुए रहते हैं, आपको नॉर्मल बंकर की ड्यूटी करनी है। तो यही कारण है कि आईटीबीपी को एक नंबर में रखा गया है, क्योंकि आईटीबीपी का जो ड्यूटी होता है वो बंकर का ड्यूटी होता है। देखो अगर हम ड्यूटी की बात कर लें तो ड्यूटी लगभग सबका बराबर ही होता है, ड्यूटी लगभग सबका बराबर ही होता है। ड्यूटी को आपको क्या करना है, इंजॉय करना है। अगर आप ड्यूटी को इंजॉय करते हैं तो आप हमेशा खुश रहेंगे और इंजॉय नहीं करते हैं तो हमेशा दुखी रहेंगे। इसलिए कोई भी ड्यूटी हार्ड नहीं है, कोई भी ड्यूटी हार्ड नहीं है, सभी ड्यूटी इजी है, बस सबको इंजॉय करना है। लेकिन हमने एक कंपेयर किया। फिर भी आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में आके कमेंट करो, मैं आपके हर कमेंट्स का रिप्लाई दूंगा। और अगर मेरे से डायरेक्ट बात करना चाहते हो तो मेरा इंस्टाग्राम आईडी है Zero km one, वहाँ पर आकर आप मेरे को डीएम करो, मैं आपके हर डीएम का रिप्लाई दूंगा। तो मिलते हैं आपसे बहुत ही जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।